Hi guys welcome to my blog. कैसे हैं आप सब? आए हो सब अच्छे होंगे। तो यहाँ सुबह का टाइम हो रहा था और आज मतलब मैं बनाने किच खाना बनाने जा रही हूँ किचन में और हम सबका क्या होता है कि सुबह उठ करके खाना किचन वगैरह में ही काम होता है स्टार्टिंग स्टार्टिंग से। तो मैं नहा धो के फ्री हो गई थी, नहा धो के पूजा पाठ करने के बाद अपना गई थी किचन में और बनानी है मुझे आज सब्ज़ी बनानी है आलू गोभी की। तो मैंने यहाँ पे गोभी कट करके रख ली है और क्या ना ज़्यादातर जो सब्ज़ी का सुबह का जो मेरा काम होता है मैं रात को ही करके सोती हूँ, क्योंकि सुबह थोड़ा सा जब भी परेशान कर देता है और थोड़ा जल्दी भी हो जाता है, क्योंकि आ, वैसे कोई फ़िक्र नहीं होती अगर एक जैसे अब कृष्णा घर पर रहेगा तो अब मुझे कोई फ़िक्र नहीं, कोई टेंशन नहीं उसकी, क्योंकि अब मैं सुबह कर सकती हूँ आराम से, क्योंकि एक का ही जाना होता है तो आराम से कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने मसाला कट कर लिया है, लहसुन, प्याज, अदरक और टमाटर पूरा मिक्सी में पीस लिया है और मैंने कढ़ाई चढ़ा रखी है, उसमें तेल डाल के हींग जीरा डालने के बाद मैंने डाल दिया है, जो मैंने पेस्ट बनाया था वो डाल दिया है। अब हम पेस्ट को अच्छी तरह से भूनेंगे और भूनने के बाद फिर हम इसमें हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर मिक्स करेंगे। तो गाइस जो सुबह सुबह का टाइम होता है और ज़्यादातर मैं जो भी होता है मैं सुबह सुबह ही मतलब कर लेती हूँ। आप क्या ना जैसे अब कृष्णा घर पे रहेगा तो मेरा लंच को भी मैं बनाऊंगी, दोपहर का भी खाना बनाऊंगी, क्योंकि आ, कारण रहेगा क्योंकि कृष्णा घर पे रहता है तो उस सहारे पे मैं भी खा लेती हूँ। और जैसे मैं अकेली रहती हूँ उस समय तो फिर मैं दोपहर का और सुबह का सब एक ही हो जाता है, फिर शाम को ही डायरेक्ट बनाती हूँ जा कर के मैं। तो वहाँ मैंने सब्ज़ी तड़क दी है, मसाला मतलब तड़क दिया है, अभी सब्ज़ी नहीं डाली है उसके अंदर। और इधर क्या जय रो रहा था, भूखा है जय, क्योंकि बच्चे लोग होते सारी रात सोते हैं, उसके बाद उनका पेट नहीं हुआ था, कौन सा वो दाल चावल या सब्ज़ी रोटी खा के सोते हैं बच्चे लोग, तो बस ऐसे ही दूध वगैरह पीते रहते हैं। तो बस वो भूखा था, मुझे काम भी नहीं करने दे रहा था, तो मैं सोची इसको ब्रेकफास्ट करा देती हूँ। तो ब्रेकफास्ट में इसको सैरेलेक और मैंने कुछ अभी बना नहीं पाई हूँ। तो यहाँ मैंने वैसे दूध में खाता है वो, बट अभी दूध आया नहीं था, तो मैं सोची इसको पानी में ही मिक्स करके खिला देती हूँ। जब भूख लगती है ना बच्चे लोग को कुछ भी खा लेते हैं गाइस। तो वैसे ही जय का था, भूख लगी थी काफ़ी तेज़, उसका पेट नहीं भरा था, तो मैं सोची पानी में खिला के देखती हूँ उसको भी, खाएगा नहीं खाएगा, बट वो देखते हैं चलो खाएगा कि नहीं खाता। तो बस मैंने यहाँ पर सेरेलेक बना लिया है उसका, और मैं एक ही हाथ से बना रही हूँ क्योंकि एक हाथ में मेरा जय लगा हुआ है, आपको दिख रहा होगा। और मतलब मैं यहाँ पे मसाले को भी सही कर देती हूँ, मतलब देखती हूँ लग जल तो नहीं गया अंदर। तो यहाँ पे मैं आ गई हूँ सेरेलेक लेके, जय को भी लेके साथ में, तो ठंडा कर करके उसको खिला देती हूँ, देखिए खाएगा कि नहीं खाएगा। तो देखिए गाइस जय खा रहा है और उसको भूख लगी है, और भूख में तो बोलते हैं कि मतलब कुछ भी अच्छा लगता है, तो भूखा है काफ़ी वो, और तो बस मैं उसको खिला देती हूँ।
और मैं नहा धो के अपने फ्री होके उसके बाद ही मैं खिला रही थी उसको। तो देखिए अब मैंने उसको खिला दिया और अब पिला देती हूँ पानी, क्योंकि पानी पिएगा थोड़ा उसके बाद ही बच्चे लोग खाते मुँह वगैरह साफ़ कर दो, उसका मुँह गंदा हो जाता है तो। तो बस मैंने यहाँ पे खा लो। खा लो। तो बस मैं जय को खिला के फिर मैं आ गई हूँ किचन में और मैं देखी थी अपने मसाले को कैसा भुना है मेरा मसाला तो मसाला भुन चुका है। तो मैं पहले इसमें डाल दूँगी गोभी जो कटी हुई रखी हुई है, क्योंकि गोभी थोड़ा टाइम लेती है गलने में, पकने में। तो आलू के ना आजकल इतने अब बरखे बरखे से आ रहे हैं कि वो जल्दी डालते ही मतलब घुल जाते हैं, थोड़ा बहुत ही टाइम लेते हैं। मतलब पूरा मैश हो जाता है उसमें जा कर के। और मतलब इतना उनके आलू, पूड़ी, पराठे ये सब मतलब बनाते हैं कचौड़ी वगैरह तो वही अच्छी लगती है। बाकी सब्ज़ी में तो बहुत जल्दी वो हो जाते हैं, घुल जाते हैं जा कर के। तो अभी मैंने सिर्फ़ गोभी को ही डाला है तो गोभी थोड़ी सी पक जाएगी, उसके बाद फिर मैं आलू मैंने अभी कट नहीं किया, उसको कट करूँगी अभी तो तब तक गोभी हमारी मतलब पक जाएगी। तो उसके बाद फिर मैं इसमें आलू डालूँगी। तो चलो मैं आलू को छील लेती हूँ और मैंने यहाँ पे चार से पाँच आलू लिए, मीडियम साइज़ के आलू हैं। तो ओले ओले क्या हो गया? और यहाँ पे जैके लग चुकी है चोट। वो क्या ना मेरे पास आता रहता है किचन में बार बार ही ना तो क्या ना
बाबू देखो मैंने मारा इसे।
मैं जब भी इसका वॉइस ओवर करती हूँ तो मेरे पास ही रहता है ये और मतलब आगे पीछे आगे पीछे घूमता रहता है, कभी फ़ोन करता है, कभी कुछ करता है तो ऐसे कर इसके लगती रहती है तो उसके सर में लग गई है अभी। इंदु। ऐसे ऐसे ही होता है बच्चों के साथ में।
बाबू देखो मैंने इसे दीवार से मारा।
तो मैंने यहाँ पे आलूओं को छील लिया है और अब मैं कर लेती हूँ आलू को कट। और मैं थोड़ा सा बड़ी शेप में कट कर रही हूँ क्योंकि जैसे मैंने अभी बताया आपको बहुत जल्दी आलू के ना गल जाते हैं और मतलब वो उसमें आ जाते हैं। तो बस यहाँ पे मैं देखिए सब्ज़ी तो गोभी गल चुकी है और अब मैं डाल दूँगी यहाँ पे आलू। और यहाँ पे क्या ना जैक बेड वेड पर चढ़ रहा था ऊपर तो मतलब उसका पैर फंस गया था, चढ़ नहीं पा रहा था, इसलिए मैं दौड़ी थी कि मैं देखी कहीं लगा लूँगी तो न ली उसने। तो गैस सब्ज़ी मैं रख दी है बनने के लिए और देखिए सब्ज़ी देखते हैं बनी है कि नहीं बनी हमारी, तब तक मैंने आटा वाटा लगा के फ्री कर दी हूँ। और सब्ज़ी देखिए आटा मैंने लगा दिया है अपना।
अब मैं इस पर रख दूँगी, एक पर रख दूँगी तवा और दूसरे पर रखूँगी मैं पैन, जो कि मुझे चीला बनाना है। चीला बेसन का चीला बनाऊँगी। सब्ज़ी वगैरह डालने के बाद में तो मैंने बेसन लिया था, उसमें थोड़ा दही डाला था और उसमें एक प्याज कटी, प्याज बारीक काट के डाला, एक मैंने शिमला मिर्च डाली है, थोड़ा सा मैंने चुकंदर डाला है और जो भी मसाले आप खाते हैं जैसे कि हरा धनिया डाला है धनिया पाउडर वगैरह डालने के बाद और मैंने इसमें थोड़ा सा घी डाला था। घी डालने के बाद फिर मैंने ऊपर से एक भर, चमचा भर के उसमें बैटर डाल दिया और देखिए ज़्यादा मोटा नहीं बना, पतला पतला ही बना। बे बेजी मतलब वेज डालने के बाद भी कितना पतला चीला बना है हमारा। और गैस ये बहुत अच्छा है और मतलब पूरा मतलब ये तो एक खा लोगे तो काफ़ी टाइम निकल जाता है। तो मैंने जय के लिए और बनाया था, तो जय के लिए मैंने बनाया था जाकि वो खा ले मेरे साथ इसको। तो बस यहाँ पे एक बन चुका है तो मैं दे आई हूँ। और ये मैंने दूसरा दे दिया, एक मैं बन गया तो जय को, जय के पापा को दे आई हूँ खाने के लिए, तो वो दोनों खा रहे हैं। और ये मैं दूसरा बनाया हुआ है, तो चलो मैं दे देती हूँ इसको कृष्णा को खाने के लिए। और मैंने दही लगाया था, दही के साथ ही खा रहे हैं दोनों लोग वो। और क्या ना बारिश हो रही थी गाइस, काफ़ी ठंडा मौसम हो गया है बाहर। तो ये लास्ट चीला था जो मैं बनाई हूँ अपने लिए, और देखिए थोड़ा बड़ा भी हो गया ये। तो चलिए बनने दीजिए इसको। और इधर जब तक चीला बनना तब तक मैं टिफ़िन वगैरह कर देती हूँ पैक इनका, क्योंकि इन्हें निकलना है अभी। तो टिफ़िन वगैरह पैक करने के बाद मैं कर देती हूँ। और ये जा चुके हैं, टिफ़िन लगा दिया है मैंने। तो यहाँ चीला बन चुका है और देखिए मैंने रख लिया है। और मैं खाऊंगी इसको सब्ज़ी के साथ, ना ही सॉस लूँगी ना ही दही लूँगी। दही रखा हुआ है लेकिन मैं ले नहीं रही हूँ, मौसम ठंडा बहुत है। और मैं क्या ना इसको बेटे को फीड कराती हूँ, तो मतलब अभी बड़ी मुश्किल से मैंने इसको ठीक कर पाया है। और अभी क्या ना मौसम फिर ठंडा गर्म हो गया, तो एक बार अगर कोल्ड वगैरह हो जाता तो बच्चे को प्रॉब्लम हो जाती है। तो यहाँ पे मैंने सब्जी को आ, अपना ब्रेकफास्ट कर लिया है, खाना खा ली हूँ। उसके बाद मैं आई हूँ किचन में, और किचन में क्या सब्ज़ी रखी हुई कढ़ाई में, वो उसको खाली करके रख देती हूँ, बर्तन वगैरह साफ़ करना, स्लैब वगैरह साफ़ कर देती हूँ। तो वो देखिए मैंने स्लैब वगैरह साफ़ कर दी है। और अब मैं कर दूँगी करूँगी बर्तन वगैरह जो पड़े हुए हैं थोड़े से, वो भी साफ़ करके रख देती हूँ।
तो लीजिए हमारी किचन साफ़ हो चुकी है और दूध रखा हुआ है सिर्फ़ दूध में अभी थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो फ्रिज में रख दूँगी उसको। और अब मैं आई दूसरी तरफ़ स्लिप जो पड़ी हुई साफ़ उसको कर देती हूँ और जो बर्तन पड़े हुए हैं वो भी साफ़ कर देती हूँ। और साफ़ करने के बाद फिर मैं अपने ब्लॉग का भी एंड करूँगी। और आपको अगर मेरा ब्लॉग पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, कमेंट करके बताना। और मेरे चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।